Hello friends, welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज़ करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में nifty 50 और Bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उसे नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप nifty 50 या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाए तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सकें। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर में ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कैसे पता करें कि कौन से स्ट्राइक पे बायर एक्टिव है या सेलर एक्टिव है, या Option Chain की मदद से मार्केट का डायरेक्शन कैसे पता करें। साथ में ट्रायंगल ब्रेकआउट का ऑप्शन के साथ में कैसे ट्रेड करें या चैनल के अंदर किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से अपने आप को अपडेट रखने के लिए और नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो फ्रेंड्स, शुरुआत करेंगे इंडिया विक्स के साथ में और बहुत दिनों बाद इंडिया विक्स ने आज 30 के नीचे की क्लोजिंग दी हुई है। इवन दो अभी भी उसी रेंज के अंदर में काम करता हुआ नजर आ रहा है। आज इंडिया विक्स और इंडेक्स दोनों साथ में गिरते हुए नजर आए, जो कि सही चीज नहीं है मार्केट के लिए। ऐसा होता है कि अगर मार्केट गिर रहा है तो इंडिया विक्स बढ़ना चाहिए क्योंकि पैनिक देखने को मिलता है, और अगर इंडिया विक्स के अंदर में गिरावट आती है तो मार्केट को ऊपर जाना चाहिए। सो, आज था हमारा एक्सपायरी का दिन, वीकली एक्सपायरी का दिन, तो डेफिनेटली थोड़े से ट्रेड एडजस्टमेंट आज के दिन में होते हैं, उसके चलते हमें ये डिफरेंस देखने को या हमें ये ट्रेड देखने को मिल रहा है। Anyhow, closing below 29, below 30 point is good, but ये कितना कंसिस्टेंट होता है या कितना दिन तक रुकता है 30 के नीचे बहुत इंपॉर्टेंट है। I am expecting कि कल ये 30 के ऊपर के शायद क्लोजिंग हमें देते हुए नजर आए। nifty 50 और Bank Nifty के बारे में बात करें अगर, सो nifty 50 ने जो ओपनिंग दिया आज वो था 10,054 पे, 10,000 के ऊपर की ओपनिंग, अच्छी ओपनिंग है 10,054 against the closing of 10,061। So opening हमारी काफ़ी अच्छी थी, ठीक ठाक थी। हमने जो लो बनाया वो बनाया 9,944 एंड हाई बनाया था 10,123 का। क्लोजिंग हुई है 10,029 पे। सो 10,000 के ऊपर जब तक हम क्लोज दे रहे हैं एक तरीके से थोड़ा स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग माना जाना चाहिए, क्योंकि साइकोलॉजिकल लेवल के ऊपर की क्लोजिंग दे रहे हैं। अगर मैं दिन का मूवमेंट के बारे में बात करूं तो दिन भर के अंदर में आज हमने जो स्विंग दिया है 176 पॉइंट का स्विंग दिया है एंड पिछले तीन दिनों से लगभग लगभग 170 पॉइंट के आसपास का स्विंग हम कंटिन्यूस देते आए हुए हैं। अगर मैं देखूं ओपनिंग से हमने कितना हाई बनाया तो ओपनिंग से हमने पॉइंट एडिशन किया, लगभग 67 पॉइंट्स का एडिशन किया और हाई बनाया 10,123 का। लेकिन जो हमारी क्लोजिंग हुई है ये हाई पॉइंट से लगभग 94 पॉइंट नीचे क्लोजिंग हुई है, यानी हमें आज के दिन में भी वॉलेटिलिटी देखने को मिली हुई है। एक्सपेक्टेड था क्योंकि आज के दिन मार्केट का वीकली एक्सपायरी दिन था। सो Bank Nifty और nifty दोनों में ही एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड था, एक्सपेक्टेशन इस चीज़ की थी। Anyhow let's talk about bank Nifty. Bank Nifty आज 550 पॉइंट लूज किया है। क्लोजिंग हुई है 20,390 की, ओपनिंग हुई थी 20,932 की, हाई बनाया 21,141 का एंड लो बनाया 20,316 का। दिन भर के अंदर में स्विंग कितना हुआ 827। कल के वीडियो में हमने बात करते हुए क्लियर कट ये बात की थी कि वॉलेटिलिटी हो सकती है और 700 प्लस पॉइंट के मूवमेंट्स भी देखने को हमें शायद मिल सकते हैं Bank Nifty के अंदर में। सो आज के दिन में एक्सपेक्टेड था, उस हिसाब से हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिली है। ओपनिंग से और ओपनिंग के ओपनिंग से हमने लगभग 109 पॉइंट जोड़ के हम 21,141 तक पहुंचे थे, लेकिन उसके बाद में हमें 751 पॉइंट की गिरावट हमारे हाईएस्ट पॉइंट से देखने को मिली हुई है। डेफिनेटली यहाँ पे भी हमें रेड कैंडल बनता हुआ नजर आएगा आज के दिन में। nifty 50, Bank Nifty दोनों गिरावट के साथ में बंद हुआ है। Bank Nifty में ज़्यादा हमें यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है क्योंकि nifty सिर्फ और सिर्फ 32 पॉइंट ही गिरते हुए नजर आया। सो क्लोजिंग के हिसाब से अगर हम बात करें तो 20,000 के ऊपर nifty है, बैंक माफ करिए Bank Nifty है एंड 10,000 के ऊपर nifty है। दोनों साइकोलॉजिकल लेवल हैं। जब तक हम इसके ऊपर ट्रेड कर रहे हैं तब तक थोड़ा सा बुलिश ट्रेंड कंटिन्यू होने के चांसेस हैं। एक बार इसे हम तोड़ते तो डेफिनेटली हम नीचे जाएंगे। ये 20,000 पे होते हैं तो 18,000 तक का हमारे लिए रास्ता ओपन हो जाता है और अगर nifty 50 पे है तो लगभग लगभग 9,400 तक का टारगेट एक बार बनता हुआ नजर आ सकता है पॉइंट वाइज। बात कर लेते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड के बारे में। सो दोस्तों आज के दिन में Bank Nifty के अंदर में जैसा मैंने मेरे Talegram चैनल पे शेयर किया था मॉर्निंग में, बहुत ही वाइल्ड मूव देखने को मिल रहा था ऑप्शन प्राइसेस के अंदर में 109 से 148 within fraction of 3 second. बाद में पता चला एनएससी से कुछ प्रॉब्लम हुआ है। सो because of that आज के दिन में हमने अवॉइड किया Bank Nifty के अंदर में किसी भी तरह का पोजीशन बनाने के लिए ऑप्शंस के अंदर में। सो HDFC life sell करने की सजेशन थे क्योंकि मार्केट लग रहा था नीचे जाएगा, इसके लिए HDFC life को सेल करने का सजेशन था और at the same time Godrej property को भी सेल करने का एक सजेशन था। मैंने ये दोनों ट्रेड लिए हुए थे। इनफैक्ट गोदरेज प्रॉपर्टी को जो हमने सेल की बात की तो it was trading somewhere close to 796, लेकिन 804 के आसपास में सेलिंग बनती थी।
लेकिन जैसे ही वहाँ पे हम पहुंचे वहाँ पे हमने जंप दिखाना चालू किया। सो, जिन्होंने पोजीशन बना लिया था डेफिनेटली एक बार उनके लिए शायद स्टॉप लॉस हिट हुआ रहेगा, क्योंकि it went up till 820, भले ही क्लोजिंग नीचे की तरफ आई हो लेकिन ऊपर 820 तक गया हुआ था। And H D F C life 512 के आसपास हमने पोजीशन क्रिएट की थी, ये भी 520 के आसपास में जाके स्टॉप लॉस हिट करता हुआ नजर आया। सो ये दोनों स्टॉक के अंदर में वॉलेटिलिटी के चलते हुए आज के दिन में स्टॉप लॉस हिट हुए हैं। इसमें मैक्सिमम लोग ने गोदरेज प्रॉपर्टी में पोजीशन नहीं बनाई होगी, अगर बनाई होगी तो डेफिनेटली स्टॉप लॉस हिट होते हुए नजर आए रहेंगे। सो bank Nifty नहीं, मैंने Nifty के अंदर में ट्रेड किया था और मैंने 10,050 का सी मैंने सेल किया था क्योंकि एक्सपायरी था और एक्सपेक्टेड था कि नीचे जाएगा, तो डेफिनेटली उसे मैंने सेल किया था। ये ट्रेड मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पे शेयर नहीं किया था। इसके अलावा मैंने मेरे टेलीग्राम चैनल पे व्यूज़ मैंने शेयर किए थे जिसके अंदर में क्लियर कट बोला गया था कि Bank Nifty गिरता हुआ दिख रहा है और Bank Nifty के गिरने के चांसेस हैं और टेन थाउ-, 20,600 के आसपास जा सकता है। 20,600 नहीं, हम ट्वेंटी थाउजेंड के 20,390 तक हमने क्लोजिंग दी है and we went down till 20,300। तो डेफिनेटली अगर उस व्यू पे आपने कोई पोजीशन बनाया रहेगा तो वहाँ पे आपने प्रॉफिट बुक किया रहेगा आज के दिन में। सो, दोस्तों होता यह है कि मेरा टेलीग्राम चैनल है, उस चैनल के ऊपर में मैं 9:30 से 10 ओ क्लॉक के बीच में मेरा व्यू शेयर करता हूँ Nifty के बारे में या Bank Nifty या किसी भी इंडेक्स के बारे में मेरा व्यू शेयर करता हूँ। अगर पॉसिबल होता है तो मैं मेरा एक आध दो ट्रेड भी वहाँ पे शेयर करता हूँ। अगर आपको उस ट्रेड को फॉलो करना है तो आप उस ट्रेड को फॉलो कर सकते हैं। सो, आज बहुत दिन बाद हमारा H D F C life and Godrej property के अंदर में हमारा लॉस हुआ है, नहीं तो लास्ट 2-3 दिन से जो भी हमने दिए हुए थे ट्रेड वो कंटिन्यूसली हिट ही जा रहे थे, वोलेटिलिटी भारी पड़ी। सो, अगर आप उस चैनल पे हैं, अगर आपने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन किया है so thank you very much. And अगर आपने चैनल नहीं ज्वाइन किया है सो आप उस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल है। सो, शुरुआत करते हैं nifty 50 Bank Nifty के बारे में कि आने वाले दिनों के अंदर में, आने वाले वीक के अंदर में nifty 50 और Bank Nifty किस तरह से काम करते हुए नजर आ सकते हैं। Let's start with nifty 50। Nifty 50 के बारे में बात करें, कल की रैली हमने कुछ दिनों से जो रैली होती कल के दिन रैली हमने थमते हुए देखी हुई थी और आज के दिन में वहां पे हमने प्रॉफिट बुकिंग, कल इनफैक्ट क्लोजिंग के पहले प्रॉफिट बुकिंग आई थी, आज के दिन में हमने शुरुआती एक घंटे के बाद में अच्छी प्रॉफिट बुकिंग होते हुए देखी हुई है। कल हमने क्लियर कट बात किया हुआ था कि गैप जो बना ये गैप कल के दिन में यानी आज फिल हो जाएगा, एक्सपायरी डे को फिल होगा और आज के दिन में हमने अच्छा खासा उस गैप को फिल भी किया हुआ है। एनी how जो लो बनाया हमने 9,950 एंड जो हाई बनाया है 10,100, ये दोनों लेवल, माफ करिएगा 10,100 के आसपास में जो हाई बनाया है, ये दोनों लेवल कल के वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि ये चांसेस बनते हैं क्योंकि उस हिसाब से Option Chain हमें रिफ्लेक्ट कर रहा था। आज का दिन कैसा रहा अगर वो देखें, सो आज का दिन आप बोल सकते हैं कि कंफ्यूजन भरा था। बायर एंड सेलर दोनों कंफ्यूज थे, कहाँ पे ले जाना है मार्केट को, मार्केट कहाँ तक जा सकता है, इसके लिए दोनों में कंफ्यूजन था। बाइंग सेलिंग दोनों देखने को मिली हमें। सो इनडिसिसिव कैंडल है, बेसिकली डोजी नहीं बोल सकते इसे, इनडिसिसिव कैंडल है। लोअर लो है, लोअर हाई बनाते हुए दिख रहा है, तो ये एक निगेटिव साइन है। रेड कैंडल है तो एक निगेटिव साइन डेफिनेटली है। अब इसके लिए सपोर्ट लेवल कहाँ बनता है? सपोर्ट का लेवल अब लगभग आपको 9886 के आसपास में नजर आ रहा है। सो, कल के दिन में अगर हम एक बार आज के लो को तोड़ते हैं सो 9886, आज का लो कितना था 9950 के आसपास में, सो 9986 आने के चांसेस पूरे बनते हैं चार्ट के ऊपर में। और ये आपको लेट्स से 9900 एंड हाँ 96 से 9986 क्या 800 and 9890 right. सो ये कुछ अगर टूटा तो कम से कम आपको 60-70 पॉइंट नीचे, अगर लो तोड़ा तो 60-70 पॉइंट नीचे आते हुए नजर आ सकता है। आ, ये दो लेवल ध्यान में रखना है हमें, इन दोनों लेवल के आसपास में कहीं पे भी बाइंग इमर्ज हो सकती है। सो इन दोनों लेवल को ध्यान में रखना पड़ेगा हमें। Okay, let's talk about Nifty on option chain. Option chain कैसे काम करते हुए नजर आ रहा है। सो, हमने जो क्लोजिंग दी है वो 10,029 के आसपास की क्लोजिंग हमारी है एंड Option Chain हमने लिया हुआ है 11th जून का। So let's talk about 11th June Nifty 10,029, तो 10,000 जो होगा ये हमारा होगा at the money. Let's talk about this only, at the money. So look at the position now, 8,75,000, 8,55,000, equal open interest दोनों साइड देखने को मिल रहा है। 5,02,500 का हमें एडिशन पुट साइड में देखने को मिल रहा है एंड 6,02,400 का एडिशन हमें कॉल साइड में देखने को मिल रहा है। ओपन इंटरेस्ट जिस तरह से इक्वल है सेम वे हमें कैंडल भी कंफ्यूजिंग दिख रहा है। सो डिसीजन नहीं हो पा रहा है कौन से साइड में जाना, तो डेफिनेटली यहाँ पे ये ओपन इंटरेस्ट उसी तरह से नजर आ रहे हैं। कॉन्फिडेंट राइटिंग हम बोल सकते हैं 6,02,400 की कॉन्फिडेंट राइटिंग की गई है। इसके अलावा एडिशन देखिए 6,17,000, 8,24,550 का बढ़िया एडिशन 10,500, यानी ये सीरीज के अंदर में 10,500 विदाउट एनी न्यूज तो नहीं टूटने वाला है। लास्ट सीरीज में हमने 10,600 के ऊपर गए थे, लेकिन यहाँ पे अब 10,500 के ऊपर में हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट बनता हुआ नजर आ रहा है एंड 10,200 ये भी आपके लिए एक इंपॉर्टेंट लेवल का काम करता हुआ नजर आएगा। कॉल साइड से ऐसे इंडिकेशन मिल रहे हैं। अगर मैं पुट साइड के बारे में बात करूँ तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो देखने को मिल रहा है वो 9,500 एंड 9,800 पे सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट मिल रहा है। राइटिंग यहाँ पे भी हो रही है 5,33,000, 6,47,000 का मीनिंगफुल राइटिंग 9,500। सो जो बड़ी रेंज निकल के आ रही है 1,000 पॉइंट की, 9,500 से 10,500 की बड़ी रेंज निकल के आ रही है, और जो छोटी रेंज निकल के आ रही है 400 पॉइंट की 9,800 से 10,200 के बीच की रेंज निकल के आ रही है इस वीक के लिए।
स्ट्रैडल देख लें, स्ट्रैडल में कैसे काम हो रहा है। तो स्ट्रैडल अगर हम देखें सो 152 एंड 144 और लगभग लगभग 300 पॉइंट का स्ट्रैडल भी बनता हुआ नजर आ रहा है। यानी स्ट्रैडल के हिसाब से 10,300 से लेके 9,700 के बीच में काम होता हुआ नजर आ सकता है। तो 600 पॉइंट का रेंज वहां पे भी दिखाई दे रहा है हमें Nifty के अंदर में। अभी फिलहाल कल कल के बारे में बात करें अगर, तो हमें कॉल साइड के अंदर में अच्छी राइटिंग देखने को मिल रही है। पुट में थोड़ी सी हमें यहाँ पे पुट में पोजीशंस बनती हुई नजर आ रही थी। सो डेफिनेटली एक बार चांसेस बनता है कल के लिए कि हम फिर से 9,950 के आसपास में जाएं। वहां से फिर अगर हम उसे ब्रेक करते हैं तो नीचे के लेवल जैसे हमने ऑलरेडी डिस्कस किया 9,888, 9,890 के Levels भी देखने को मिल सकते हैं। ये Option Chain और चार्ट दोनों से यही इंडिकेशन फिलहाल के टाइम पे मिल रहे हैं। बात कर लेते हैं Bank Nifty के बारे में। सेम स्टोरी जैसी Nifty के अंदर में थी, कल हमने या ऐसा बोले कि मार्केट ने अप मूव दिखाया था, 21,500 के पास में जाते हैं, वहां से हमने प्रॉफिट बुकिंग की। आज के दिन में एक घंटे फर्स्ट वन आवर को छोड़ देते उसके बाद में ये प्रॉफिट बुकिंग कंटिन्यू होते हुए नजर आई हुई है। बीच में हमने 600 तोड़ा और वापस 600 पे जाके रेजिस्टेंस फेस करके हम 300 के पास आए, यानी 20,600 अगर गैप अप में खुल गया तो ठीक है, नहीं तो 20,600 फिर से एक बार सेलिंग का अपॉर्चुनिटी दे सकता है आपको, ऐसा लग रहा है चार्ट को देखते हुए, 50 मिनट्स के चार्ट को देखते हुए। अगर मैं डेली कैंडल देखूं तो daily candle big red candle देखने को मिल रहा है। एंड अगर इन दोनों कैंडल को मिक्स करके देखें कि दो दिन का मूव कितना था, so high point 21,619 and low point 21 20,317। So लगभग लगभग 1300 पॉइंट कल दो बजे के बाद से, लगभग दो बजे के बाद से कल हमने 1300 पॉइंट का मूवमेंट आज के दिन में दिखा दिया है। सो, इतनी रैली के बाद में तो डेफिनेटली प्रॉफिट बुकिंग थोड़ी सी एक्सपेक्टेड थी। इसके बारे में हम पिछले दो वीडियो से बात कर रहे थे कि प्रॉफिट बुकिंग देखने को हमें मिल सकती है। थमता हुआ कहाँ नजर आएगा? अभी जिस लेवल पे है ये लेवल एक सपोर्ट लेवल है मार्केट के लिए, Bank Nifty के लिए एक सपोर्ट लेवल है। अगर इस लेवल को तोड़ते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए जो नए Levels खुलेंगे वो 20,000 से लेके 19,972 के बीच के नए Levels खुलेंगे एंड हो सकता है हम इसके पास में आते हुए आपको नजर आए कल के दिन में। सो, कल एक बार मार्केट 10 बजे के आसपास में व्यू क्लियर होगा कि कल हम नीचे जा रहे हैं, हम फिर से 19,500 20,000 के लेवल की तरफ जा रहे हैं, या हम वापस से रिकवरी करके 20,000, 20,500, 21,000 के लेवल पे जा रहे हैं। Let's talk about option chain. Bank Nifty किस तरह से रिफ्लेक्ट कर रहा है Option Chain के अंदर में। सो, हमने क्लोजिंग दी है 20,390, so 20,400 will be at the money and हम 11th जून के बारे में बात कर रहे हैं। 20,400, let's talk about 20,400।
कुछ खास पोजीशन नहीं दिखाई दे रही है एनी how, क्योंकि आज तो पोजीशन आज नई क्रिएट होनी चालू हुई होगी। सो 7,920 एंड 12,580 पुट साइड में थोड़ा सा ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट है। Let's talk about 20,500, 77,000 and 80,000 almost same open interest यहाँ पे देखने को मिल रहा है। राइटिंग देखने को मिल रही है, पुट साइड में बिल्डअप देखने को मिल रहा है हमें। वन लाख टू थाउजेंड का राइटिंग, 71,000, 1,30,000 की राइटिंग देखने को मिल रही है हमें 22,000 पे। डेफिनेटली मंडे के दिन तो 22,000 हम नहीं तोड़ रहे हैं। सो यहाँ पे राइटर्स कंफर्टेबली राइट करके गए हुए हैं। uh, इसके अलावा अगर हम देखें सो हमें जो रेंज नज़र आ रही है हाईएस्ट रेंज 22,000, यानी इस वीक के लिए जो रेंज है हाईएस्ट 22,000 की है। एंड पुट साइड में अगर हम देखें तो पुट साइड के अंदर हमें हमें 19,000 के हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट दिखाई दे रहा है 19,000 पे। सो 22,000 से 19,000 के बीच में आराम से इसके ऊपर के Levels में आराम से राइटिंग की जा सकती है। वैसे भी आज 19,000 का अगर आप देखें तो 143 रुपीज़ में बिका हुआ है। सो डेफिनेटली आराम से इसके ऊपर में राइटिंग की जा सकती है। आ, इसके अलावा अगर छोटे रेंज की, नैरो रेंज के बारे में बात करें सो नैरो रेंज आपका राउंड फिगर ही देखना पड़ेगा क्योंकि कोई पोजीशंस बनती हुई नज़र नहीं आई है। सो उस हिसाब से अगर हम देखें तो लगभग लगभग लेट से 20,000 से 21,000 के बीच में ट्रेड होता हुआ नज़र आ सकता है, 21,000 से 20,000 के बीच में। स्ट्रैडल देख लेते हैं, 550, 585 कितना हो गया लगभग लगभग अगर आप इसको लें तो 1150 के आसपास जाता है। 1100 पॉइंट्स का मूवमेंट अगर हम देखें यहाँ से तो 19,000, ओके 20,400 पे हम, सो 19,500 से ऊपर की तरफ 1100 में 21,500 तक का लेवल हमें नजर आ रहा है, यानी 2000 का बड़ा रेंज स्ट्रैडल हमें सजेस्ट कर रहा है फिलहाल के टाइम पे। सो अभी पोजीशंस क्रिएट नहीं है, पोजीशंस बन जाने दीजिए। मंडे के दिन में इसमें, सॉरी कल के दिन में, फ्राइडे के दिन में इसमें ज़्यादा क्लैरिटी देखने को हमें मिलेगी। सो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर कल के दिन में कुछ स्टॉक्स पे नज़र रखनी है तो जील हो सकता है, जिंदाल स्टील और एक्साइड इंडिया, इन स्टॉक्स के ऊपर में नज़र रखी जा सकती है क्योंकि आज मार्केट के अंदर में करेक्शन था, इसके लिए ज़्यादा कुछ पोजीशंस बनते हुए नज़र नहीं आई हुई है। सो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो में आपको कुछ पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। अगर वीडियो में आपको कुछ पसंद नहीं आया रहेगा तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि उसे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए कि आपको क्या पसंद नहीं है, so that we can improve our self. At the same time अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया तो thank you very much for subscribing इस चैनल, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के बेनिफिट्स क्या क्या हैं, आपको Nifty और Bank Nifty का डेली व्यू मिलता है, Nifty and Bank Nifty का Levels मिलते हैं, and at the same time आपको हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। So guys thank you very much for watching this video. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। होप ये वीक आपका बहुत बढ़िया जाए और आप जोरदार पैसे कमाएं। Good night.